दोस्तों, आप देख रहे हैं Sundar Bihar. आज sunday है और मैं हाजिर हूं sunday comment box लेकर के। मछली के शिकार से जुड़ा हुआ कोई भी सवाल है जो Sundar Bihar channel के ऊपर कमेंट में आता है, हम कोशिश करते हैं उसी दिन जवाब देने के लिए। अगर कोई सवाल ऐसा है जिसको समझाने के लिए समय चाहिए तो उसको हम comment box में शामिल करते हैं ताकि हमारे व्यूअर को अच्छा से समझ में आ सके। दोस्तों, आपके मन में भी अगर कोई सवाल है तो प्लीज़ हमसे सवाल कीजिए, हम कोशिश करेंगे आपके सवालों का जवाब देने के लिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं, देखते हैं आज का पहला कमेंट किनका है। पहला कमेंट है साहिल अंसारी के तरफ से, लिखते हैं thank you sir, मैंने कुम्ही से शिकार किया और 3.5 केजी का स्नेक हेड पकड़ा। देखिए दोस्तों, हमने एक चारा, एक जगह बताया था, लोकेशन बताया था कि घास या जलकुंभी वाली जगह पर आप मछली का कैसे शिकार करेंगे। वही video इन्होंने देखा है, देख करके शिकार किया है। तो दोस्तों आप भी देखिए, देखिए देख करके इस channel पर हम काफ़ी कोशिश करते हैं, मेहनत करते हैं, धूप गर्मी बारिश हर मौसम में हम रिसर्च करते रहते हैं। पूरा पूरा दिन हमारा रिसर्च में जाता है ताकि हमें कुछ हासिल हो तो वो हम अपने व्यूअर को बताएं ताकि उनको फ़ायदा पहुंचे। तो दोस्तों आपको भी फ़र्ज़ बनता है थोड़ा हमारे channel को सपोर्ट करने के लिए। देखिए मैं अब आगे दूसरे लोगों का कमेंट पढ़ता हूँ। अगला कमेंट है हनी सिंह के तरफ से, लिखते हैं कि सर तालाब में सबसे ज़्यादा स्नेक हेड मछली कहाँ पे रहती है। देखिए सर, जहाँ पर तालाब में घास होगा उसके नीचे मछली रहती है स्नेक हेड। क्यों? इसका रीज़न है क्योंकि वहाँ छोटी मछलियाँ होती है और छोटी मछली को खाने के लिए स्नेक हेड वहाँ पे आती है। तो अक्सर आप देखेंगे घास के नीचे या आस पा, आस पास में स्नेक हेड रहती है। दोस्तों इसके बारे में मैं video एक अपलोड कर चुका हूँ, लेकिन ये हमारे भाई का कमेंट था तो इनको जवाब देना ज़रूरी था comment box में। प्रैक्टिकल video, video देखना है तो आप इस channel पर देखेंगे कि घास वाली जगह पर कैसे मछली रहती है स्नेक हेड। दोस्तों इसका एक और पार्ट मैं अपलोड करूंगा कल या परसों। Thank you. अगला कमेंट है राजीव सिन्हा के तरफ से, लिखते हैं कि rohu मछली और नकली rohu मछली के बारे में बताएं। आजकल मार्केट में नकली rohu मछली बहुत मात्रा में आ रही है। यस, आप सही बोल रहे हैं सर, बहुत सारी मछलियां हैं जो rohu मछली से मिलती मिलती जुलती हैं और उनको rohu बता कर के बेच दिया जाता है। बाद में आप जब पकाएंगे तो उसका टेस्ट अच्छा नहीं होता है। तो इसके बारे में मैं विस्तार से एक video अपलोड करूंगा और पहचान बताऊंगा कि कैसे आप rohu मछली को पहचानेंगे या दूसरी मछलियों को। Thank you sir. अगला कमेंट है अलीम अंसारी के तरफ से, लिखते हैं कि हमारे गांव में mirgal machhli है लेकिन फिशिंग हुक में नहीं पकड़ती है, इसका उपाय बताएं।
देखिए सर, अब बरसात ख़त्म हो रहा है, ऐसे मौसम में mirgal machhli, जिसको हमारे तरफ नैनी मछली बोलते हैं, उसका शिकार करना चाहते हैं तो आपको सड़ा हुआ घास लेना चाहिए और उसको गेहूं के आटा में मसल कर मिलाइए और उससे चारा बनाइए। दोस्त, अगर आपको समझ में नहीं आता है या हमारे किसी व्यूअर को समझ में नहीं आता है तो प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइएगा। दोस्तों, मैं प्रैक्टिकल दिखाऊंगा कि किस तरह से सड़ा हुआ घास आप लेकर के mirgal machhli का चारा बनाएंगे। जितना ज़्यादा सड़ा हुआ घास होगा और उसके ऊपर काई अगर बैठा हुआ है तो बेहतर होगा। लेकिन ध्यान रखना है दोस्तों, सड़ा हुआ घास से मतलब है कि पानी के किनारे जो घास का पत्ती पानी में लटका होता है वही वाला, ऐसा नहीं कि सड़ के ज़मीन के ऊपर बैठा है, वो मैं नहीं कह रहा हूँ। तो इसका ख्याल करके जो पानी के अंदर लटका हुआ है, आधा सड़ा हुआ है और मतलब जमी वो पेड़ से अपना टूट के नहीं गिरा है, वही वाला पत्ती या घास लीजिएगा, ले करके उससे mirgal machhli का चारा बनाइएगा। ये बेहतर कामयाब होता है mirgal machhli के लिए। इसके अलावा mirgal machhli के लिए आप घोंघा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। घोंघा को इंग्लिश में स्नेल बोलते हैं। तो ये दोनों कामयाब है mirgal machhli को शिकार करने के लिए। Thank you sir. अगला कमेंट है एफ एफ डॉन के तरफ से, लिखते हैं हमारे यहाँ स्नेक हेड और मांगुर मछली बहुत है तालाब में, लेकिन पकड़ती नहीं है। देखिए सर, दोनों के लिए चारा है, आप अलग-अलग इस्तेमाल करेंगे तो बेहतर तरीके से शिकार होगा। तो पहले मांगुर मछली को बता रहा हूँ, जो देशी मांगुर है उसके लिए आप मुर्गी का कलेजी इस्तेमाल कर सकते हैं। इनको एक जगह इकट्ठा करने के लिए आपको चाहिए कि उस जगह का जो पानी है वो देखिए, वहाँ पर अगर बहुत ज़्यादा साफ़ पानी है तो वहाँ का पानी में आप घुसिए, अगर उसका गहराई पता हो तो। उसके बाद से वहाँ का पानी जो है चारों तरफ घूम करके मिट्टी जो है ज़मीन के ऊपर से, ज़मीन के जो नीचे मिट्टी है वो पानी में बिल्कुल मिल जाना चाहिए। इसके बाद से आप बाहर निकल करके फिशिंग हुक वहाँ डालेंगे तो तेज़ी से मांगुर मछली या सिंघी मछली का शिकार होगा। लेकिन स्नेक हेड अगर बड़ी है, 250 ग्राम से ज़्यादा बड़ी है, तो उसके लिए आपको ज़िंदा पोठिया मछली का इस्तेमाल करना चाहिए, तो बेहतर तरीके से कम समय में आप तेज़ी से ज़्यादा मछली का शिकार करेंगे। दोस्तों, वीडियो काफ़ी लंबा हो रहा है, मैं हमारे बहुत सारे व्यूअर का कमेंट छूट रहा है, तो मैं कोशिश करूंगा इसका दूसरा पार्ट अपलोड करने के लिए, उसमें मैं इंक्लूड करूंगा। ओके दोस्तों, Sundar Bihar देखने के लिए धन्यवाद। थैंक यू, शुक्रिया।